नमस्कार किसान दोस्तों, और एक नई वीडियो के साथ आपको Farming area YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम kirloskar Mega T fifteen power tiller का फुल रिव्यू करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों को एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी लोगों के पास पहुँच पाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। kirloskar डीजल इंजन बनाने के लिए जाने जाता है, लेकिन kirloskar ने किसानों के लिए बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल करवाए हैं, जैसे कि वाटर पंप्स हो गया, पावर वीडर हो गया, जनरेटर हो गया, ऐसे और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। तो आज हम kirloskar की mega T fifteen power tiller के बारे में बात करने वाले हैं। आइए हम बात कर लेते हैं इसमें जो कुछ हमें जो खास फीचर्स मिलते हैं। इसमें आपको पावर स्टार्ट का फैसिलिटी मिलता है, मोबाइल चार्जर का फैसिलिटी मिल जाता है और इसमें आपको आवर मीटर भी देखने को मिलता है। तो वहीं हम बात करें तो इसका यूजेस, इसे हम किस तरह यूज़ कर सकते हैं। पहले तो हम इसे वाटर पंप की तरह यूज़ कर सकते हैं, हम खेतों में पानी चला सकते हैं, rice huller, mini rice mill भी इसे हम कर सकते हैं, पेडी रीपर, जनरेटर वगैरह और भी ऐसे बहुत सारे इसके यूजेस हैं। आ, अब हम बात करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो इसमें हमको kirloskar ऑयल इंजन लिमिटेड की तरफ से single cylinder horizontal water cool engine मिलता है। इसमें आपको इलेक्ट्रल इलेक्ट्रिकल स्टार्टिंग का ऑप्शन मिल जाता है। नौ सौ पंचानवे सीसी में दो हज़ार आर पी एम के साथ पंद्रह एच पी वाला पावरफुल इंजन मिल जाता है। इंजन ऑयल की बात करें तो हम हमें इसमें तीन दशमलव पाँच लीटर का इंजन ऑयल डालना होगा, जो कि फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी ग्रेड का होना चाहिए। और वहीं गियर ऑयल के बारे में बात करें तो इसमें साढ़े सात लीटर का गियर ऑयल लगता है एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी ग्रेड का। इसमें आपको छः फॉरवर्ड और दो रिवर्स गियर मिल जाते हैं। अगर इस पावर टिलर का मिनिमम स्पीड हम स्पीड के बारे में हम बात करें तो इसमें आपको 1.3 किलोमीटर पर आवर का मिनिमम स्पीड मिलता है, जो कि टिलिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। और इसमें आपको रोड में चला चलाने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए आपको मैक्सिमम स्पीड दिया जाता है 14 किलोमीटर पर आवर का, जिसमें आप ट्रॉली वगैरह लगा के भी काम कर सकते हैं। तो रोटरी सिस्टम के बारे में, रोटरी टिलर के, रोटरी डिपार्ट के डिपार्टमेंट के बारे में हम बात करें तो इसमें आपको बीस ब्लेड्स के साथ साइड चेन ड्राइव सिस्टम मिल जाता है। और आपका जो रोटरी का स्पीड रहता है वो 183 आरपीएम से लेके 304 आरपीएम तक का रहता है। पावर टिलर का खास बात यह है कि इसमें आपको सीट का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर इस पावर टिलर का ओवरऑल लेंथ के बारे में बात करें, सीट को मिला के, इसमें आपको चौबीस सौ नब्बे एम एम का लेंथ होता है इसका, और विड्थ आपका आठ सौ साठ एम एम का विड्थ होता है। हाइट इसमें आपको तेरह सौ बीस एम एम का हाइट मिल जाता है। और ट्रैक विड्थ जो उसका रहता है वो 710 एम एम से लेकर 605 एम एम का रहता है। तो चलिए हम अब प्राइस के बारे में बात करते हैं, कीमत के बारे में। इस पावर टिलर का जो प्राइस है आपको मार्केट में दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा, लेकिन इसमें आपको सब्सिडी की अभी भी व्यवस्था है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर।